Hello everyone, hope you doing great. Now discuss in this video all perfect tenses. तो आज हम देखेंगे गाइस इस वीडियो में प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर तीनों टेंस के परफेक्ट टेंस को डिस्कस करेंगे और यहाँ पे हम लोग स्पोकन के थ्रू सेंटेंस की वेल प्रैक्टिस करेंगे। Okay, so let's start the video. Okay, so बात करते हैं हम लोग सबसे पहले प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में। तो देखिए, अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस नहीं देखा और ख़ास तौर से अगर आपने मेरा डे 15 नहीं देखा है तो पहले जाकर के वाला वीडियो देखो, ताकि आपके टेंस की पकड़ इतनी ज़्यादा ज़ोरों से हो जाए कि आपको फिर कहीं भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। ओके, सो बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में। तो देखिए, पहचान की बात करते हैं क्योंकि हर एक टेंस की ना भैया सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है पहचान। ये ना जड़ है स्पोकन की, रूट है, रूट ऑफ द ट्रीज होती ना, उसी टाइप से ये क्या है, स्पोकन की रूट है टेंस। ओके, तो देखिए अगर आपने टेंस अच्छे से सीख लिया तो आपको सेंटेंस बनाना आ जाएगा और आसानी से फिर आप सेंटेंस में बोल पाएंगे। ओके, देखो इसकी पहचान की बात करते हैं तो वाक्यों के अंत में ध्यान से सुनिएगा, पहचान थोड़ा खतरनाक जाती है इसकी पहचान। वाक्यों के लास्ट में देखो, मैं बता देता हूँ आपको कैसे होने वाला है। मैंने बोला मैं स्कूल जा चुका हूँ, अब मुझे स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है, यानी भैया मेरा स्कूल जाने का काम कर चुका हूँ, मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। यानी जो भी काम आप प्रेजेंट टाइम में कंप्लीट कर चुके हैं उसे आप बताएंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के माध्यम से। देखिए अब बात करते हैं कि पहचान क्या है इस टेंस की। तो हिंदी वाक्यों के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, या है, ए है, या हूँ, ए है, आ हूँ, इस टाइप से आता है। अब जैसे या कहाँ से आएगा, जैसे आपने चाय लिया, मैंने चाय लिया, वह सोई, दिए हैं, पाए हैं, खाया है, पिया है, बोला है, वो देख रहा, देख चुका है, इस टाइप से आएगा। ओके, सो आप लोगों को पहचान मेरे हिसाब से समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे ध्यान देंगे आप कि आपको यहाँ पे दो चीज़ें देखने मिलेंगी। क्या क्या, एक होता है आपका हेज और दूसरा आता है आपका हेव। एक आता है हेज और दूसरी चीज़ आती है आपके पास में हेव। तो भैया अब यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड कंडीशन ये आ जाती है कि हेज का यूज़ कहाँ करना है और हेव का यूज़ कहाँ करना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। हेज का यूज़ करेंगे आप ही, सी, इट और नाउन सिंगुलर। जो भी नाउन सिंगुलर आएगा, जैसे ही, सी, इट, नेम, जो भी है, जैसे राम, श्याम, घनश्याम, आरजू, जो भी है, तो नाम है वो और वो एक सिंगल आदमी का नाम है, तो उसके साथ में भैया आप हेज लगाओगे। अब हेव कैसे लगाओगे, तो फिर सीधी बात है प्लूरल के साथ में लगा देंगे। क्या हो जाएगा, जैसे you, we, they, I, noun plural, इनके साथ में भैया आप क्या करेंगे, आप हेव का यूज करेंगे। Okay, so you got it. Okay, तो लेट्स स्टार्ट। आगे बढ़ता हूं मैं, फिर आपको अगर समझ आ गया है तो चलिए देखिए, ये हमने देख लिया क्या हेज और हेव कहाँ लगाना है। तो मैंने आपको बता दिया कि भैया हेज लगाओगे आप नाउन सिंगुलर के साथ में और हेव लगाओगे नाउन प्लूरल के साथ में। तो भैया इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर देखो सबसे पहले आप, क्या है, subject, let me repeat, subject plus has oblique have, यानी कि हेज लगेगा तो फिर हेव नहीं लगेगा और हेव लगेगा तो फिर हेज नहीं लगेगा, ठीक है। तो has oblique have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। मैंने टेंस इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में पहले ही बताया था, किसी का भी परफेक्ट आए आग बंद करके वर्ब की क्या लगाना है, थर्ड फॉर्म लगाना है, बताया था आपको मैंने, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है इसमें, ठीक। चलिए ये देख लिया हमने, अब कुछ सेंटेंस प्रैक्टिस करते हैं, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जमा लेते हैं। तो भैया सबसे सबसे पहले सब्जेक्ट पहचानना सीखो। देखो जैसे राम स्कूल जा चुका है, काम हो चुका है यहाँ पे कंप्लीट जाने का, और पहचान दिख गया आपको चुका है, सीधे दिख गया आप चुका है, कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट। ओके, तो यहाँ पे सब्जेक्ट है भैया आपका राम, और काम काय का हुआ है, जाने का, और कहाँ जाने का, तो स्कूल जाने का। चलिए सेंटेंस बनाते हैं। तो सब्जेक्ट हो गया आपका राम, राम के साथ में बताओ आप ही लोग कि हेज लगेगा कि हेव लगेगा, नाउन सिंगुलर है कि प्लूरल है राम, राम एक है कि दस बारह है, एक है ना राम, तो क्या लगाओगे, राम के साथ में आप लगा दीजिए क्या, हेज, राम हेज। उसके बाद जाना, गो वेंट गोन, गो के तीनों फॉर्म याद रखिए, गो वेंट गोन, तो यहाँ पे कौन सा फॉर्म आएगा, थर्ड फॉर्म, तो क्या बनेगा भैया, gone. Ram has gone to school, कहाँ जाने का काम हो रहा है, स्कूल। ओके, तो ये बन गया हमारा सेंटेंस। ओके, सही है ना। चलो अब और एक सेंटेंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैंने उसको एक पत्र भेजा है, मैंने उसको पत्र एक भेजा है। तो देखिए भैया भेजने का काम हो चुका है, पहचान देखो आ है, मैंने अब भी आपको बताया था कि लास्ट में अगर आ है भी आता है तो क्या होगा, प्रेजेंट परफेक्ट होगा। चलिए तो मैंने हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट, उसको हो गया ऑब्जेक्ट, और एक पत्र भी हो गया आपका ऑब्जेक्ट, और भेजने का यहाँ पे काम हुआ है, ठीक है। तो देखो क्या बनेगा, आई, आई के साथ में क्या लगेगा, मैंने बताया था हेव, क्योंकि ये नाउन प्लूरल की तरह काम कर रहा है यहाँ पर। I have sent a letter, किसे भेजा है, उसे, लेटर टू हिम। ओके, इस टाइप से आपका सेंटेंस बन जाएगा। देखो I have sent to letter him, ये बन गया आपका सेंटेंस। चलिए अब हम लोग नेगेटिव के प्रैक्टिस करते हैं। Subject plus has oblique have plus not plus verb की third form plus object, simple है, आपको कुछ नहीं करना है, हेज हेव के बाद में क्या करना है, नॉट लगा देना है। चलिए इसके भी हम लोग कुछ सेंटेंस बना लेते हैं। जैसे मैंने तुम्हारा पत्र नहीं पढ़ा है, लास्ट में आ है दिखा, कौन सा tense, present perfect tense. Okay, so are you ready, make this sentence. Okay, मैंने, तो मैंने के लिए क्या आएगा, आई, आई के बाद में लगा दो आप have, I have, negative है तो क्या लग जाएगा? Not. I have not, read के तीनों फॉर्म भैया सेम होते हैं, रीड रीड रीड, तो क्या बन जाएगा? I have not read a letter, a letter for you, for your letter भी बोल सकते हो आप, या अ लेटर फॉर यू भी बोल सकते हैं, ठीक है। I have not read a letter for you, मैंने तुम्हारा लेटर नहीं पढ़ा है। चलिए और देखते हैं हम लोग, अब देख लेते हैं हम लोग इंट्रागेटिव, उसके बाद में वेल प्रैक्टिस कर लेंगे हम लोग इस टेंस की। तो देखो इंट्रागेटिव वर्ड आपका जाएगा सामने, उसके बाद में आपका जाएगा हेज या हेव, उसके बाद में आपका सब्जेक्ट, और फिर आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर आपका ऑब्जेक्ट। अब देखो मैं यहाँ पे आपको एक नोटिस देता हूँ, ठीक है, क्या नोटिस दे रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा। अगर आपका सेंटेंस क्या से शुरू होता है, काय से शुरू होगा भैया, क्या से। अगर आपका सेंटेंस की शुरुआत क्या से हो रही है तो इसके आंसर आप देंगे दो फॉर्म में दे सकते हो, या तो भैया आप यस नो में ही दोगे इसका आंसर, एक तो यस में दोगे या सेकंड चीज नो में दोगे। तो अब इसको आप बनाएंगे कैसे, तो आप भैया इसको बनाएंगे डायरेक्ट हेल्पिंग वर्ब से, जैसे हेज या हेव से ही स्टार्ट करेंगे। लेकिन मैंने बोल दिया तुम क्या कर चुके थे, तो भैया बीच में क्या आ रहा है, तो इसका आंसर फिर आप हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट नहीं करोगे सेंटेंस, फिर आप व्हाट से सेंटेंस स्टार्ट करोगे। ओके, तो चलिए, तो यहाँ पे हम लोग कुछ सेंटेंस देख लेते हैं। जैसे तुम कब आए हो, यहाँ पे इंटरगेटिव वर्ड आ रहा है कब, तो कब को बोलते हैं हम लोग English में when. When के बाद में क्या लगेगा बताओ, सब्जेक्ट क्या है तुम, तुम क्या है सिंगुलर या प्लूरल, प्लूरल है बोलेंगे आप, ठीक है, तो नाइस प्लूरल है, इसके साथ में लगेगा हेव, तो हेव लिख दिया आपने क्या सामने। When have, have के बाद में आपका आ गया सब्जेक्ट, उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म, आना को क्या बोलते हैं कम, कम कैम कम, ठीक है, तो इस थर्ड फॉर्म भी क्या बन जाएगा came, come. Okay, you when have you come, तुम कब आए हो, when have you come, तुम कब गए हो, when have you go gone. Okay, चलिए तो अब हम लोग क्या करते हैं, कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैं पढ़ाई कर चुका हूं, मैं पढ़ाई कर चुका हूं, मेरे साथ में आप रिपीट करेंगे, मैं जैसा जैसा सेंटेंस बोलूंगा आपको भी अपने मन में उसका English ट्रांसलेशन करना है। मैं पढ़ाई कर चुका हूं, I have read या studied. Okay, I have studied. मैं किताबें पढ़ चुका हूं, I have read the books. मैं टीवी देख चुका हूं, I have watch TV. तुम खाना खा चुके हो, you have eaten food.
तुम खाना बना चुके हो, you have cooked food. वह स्कूल जा चुकी है, she has gone to school. चलिए अब और प्रैक्टिस करते हैं। ये तो हमारे अफर्मेटिव के हो गए, नेगेटिव की बात करते हैं। वह नहीं आया है, he has not come. वह नहीं गया है, he has not gone. वह चाय नहीं ले चुका है या वह चाय नहीं लिया है, तो क्या बोलेंगे? He has not taken tea. हम चाय नहीं ले चुके हैं या हमने चाय नहीं लिया है, तो क्या बोलेंगे? We have not taken tea. Radha नहीं गई है, राधा हैज नॉट गॉन. वह नहीं सोया है, he has not slept. वह लंच नहीं किया है, he has not taken lunch. Okay, इस टाइप से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। चलिए अब एक दो सेंटेंस इंटरोगेटिव के देख लेते हैं। क्या सीता खाना बना चुकी है? क्या सीता खाना बना चुकी है? तो ध्यान देंगे मेरी बातों पर, स्टार्टिंग हो रही है सेंटेंस की क्या से, तो आप यहाँ पे भैया डायरेक्ट हेल्पिंग वर्ब से बनाएंगे और सीता है सिंगुलर सब्जेक्ट, तो आपका यहाँ पे हैज आएगा, has Sita cooked food. Okay, चलिए और सेंटेंस बनाते हैं हम लोग। क्या तुम टीवी देख चुके हो? क्या तुम टीवी देख चुके हो? Have you watch TV. मैं कहाँ जा चुका हूँ, या ऐसा नहीं बनाते हम लोग सेंटेंस, और भी कुछ अच्छा बनाते हैं। आप वहां क्यों जा चुके थे? आप वहां क्यों जा चुके थे? Why have you gone there. तुम झूठ बोल चुके थे। You have told a lie, told a lie. Okay, मैं English पढ़ा चुका हूं। I have taught English. तुम कैसे English पढ़ा चुके हो? How have you taught English. इस टाइप से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। ओके, सो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस। तो भैया इसकी पहचान के ऊपर ध्यान देंगे। वाक्यों के अंत में क्या आएगा? चुका था, चुकी थी, चुके थे, या था, ए थे। भैया जैसे प्रेजेंट टेंस की पहचान हुई थी वैसे ही होगी, बस इसमें क्या होगा, था आ जाएगा लास्ट में। चुका था, चुकी थी, चुके थे, या था, ए थे, आ था, ये सब आ जाएगा लास्ट में। ठीक है, अब आप समझदार हो, समझ सकते हो। ओके, तो चलिए अब इसके मैं आपको सेंटेंस बता देता हूँ और उसके बाद में वेल प्रैक्टिस करते हैं अपन लोग बोल करके, क्योंकि लिखने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्पोकन में बोलना। तो चलिए मैं आपको सेंटेंस बना करके बताता हूँ स्ट्रक्चर। तो देखिए पहले मैं अफर्मेटिव सेंटेंस की बात करता हूँ। तो अफर्मेटिव कैसा बनेगा? Subject plus had plus verb की third form plus object. Okay, negative कैसा बनेगा देखते हैं। Subject plus Had plus not plus verb की third form plus object. Okay, अब इंटरगेटिव की बात कर लेते हैं। इंटरगेटिव में क्या होगा, इंटरगेटिव वर्ड सामने आएंगे, प्लस लग जाएगा आपका हेल्पिंग ऑफ हेड, फिर आप लगा देंगे यहाँ पर सब्जेक्ट, फिर आप लगा देंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर आप लगा देंगे ऑब्जेक्ट, फिर आप लगा देंगे क्वेश्चन मार्क। तो ये बन गया आपका इंटरगेटिव भी। अब इसके बाद में इंटरगेटिव नेगेटिव भी होता है, उसे मैं आपको बोल करके बता देता हूँ। Interrogative word plus had plus not plus subject plus verb की third form plus object plus question mark. या आप बना सकते हैं interrogative word plus had plus subject plus not plus verb की third form plus object plus question mark. तो आप दो तरीके से इंटरगेटिव नेगेटिव बना सकते हैं, या तो आप हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद लगा दो नॉट, या तो आप सब्जेक्ट के बाद लगा सकते हैं। ओके, चलिए तो let's start the practice, some max sentences. वह नहीं आया था, ये तो नेगेटिव हो गया। चलिए, वह आ, वह आया था, वह आया था, ही हैड कम। वह नहीं आया था, ही हैड नॉट कम। वह जा चुका था, ही हैड गॉन देयर। वह वहां जा चुका था तो क्या बोलेंगे, ही हैड गॉन देयर। वह यहां आ चुका था, ही हैड कम हियर। वह सो चुका था, he has, he had slept. वह लंच ले चुका था, ही हैड टेकन लंच। वह लंच नहीं लिया था, he had not taken lunch. तुम क्यों झूठ बोल चुके थे, तुम क्यों झूठ बोल चुके थे, क्यों, why. Okay, why had you tell told a lie. तुम एक पत्र लिख चुके थे, you had written a letter. तुम एक पत्र नहीं लिख चुके थे, you had not written a letter. तुम मेरी मदद नहीं कर चुके थे। ओके, तो क्या बोलोगे, या ऐसा हो सकता था सेंटेंस, तुमने मेरी मदद नहीं किया था, तुमने मेरी मदद नहीं किया था, you had not helped me. Okay, तुमने क्या कहा था, तुमने क्या कहा था, तुमने क्या कहा था, तो क्या से स्टार्ट हो रहा है, बीच में आ रहा है आपका क्या, ठीक है। तुमने क्या कहा था, व्हाट हैड यू सेड। इस टाइप से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। ओके, सो इस टाइप से आप और भी सेंटेंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैंने आपको बेसिक समझा दिया है। ओके, तो चलिए बात करते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस के बारे में। तो देखिए, इसके बारे में मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि आपको धीरे-धीरे सब कुछ समझ में आने लगा है। ओके, तो बात करते हैं। देखिए, जैसे वाक्य के अंत में चुका है, चुके होंगे, चुका होगा या चुका रहेगा या आ होगा, ई होगी, ये जब आता है ना लास्ट में सेंटेंस के, यानी भैया जैसी सभी की पहचान चलते आ रही है वैसी ही होगा। बस जैसे प्रेजेंट का है तो है आया था, पास्ट का था तो था आया था, और फ्यूचर का है तो क्या आएगा, होगा आएगा। ठीक, तो चलिए सेंटेंस बनाते हैं। मैं आपको इसका स्ट्रक्चर बता देता हूँ। देखिए, अफर्मेटिव के स्ट्रक्चर की बात करें हम लोग, सब्जेक्ट प्लस Will have, okay, मैं इसको डायरेक्टली लिखा दिया, will have plus plus नहीं लगा रहा हूँ बीच में, ठीक है। Subject plus will have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर नेगेटिव की बात करें हम लोग तो नेगेटिव क्या बनेगा भैया, सब्जेक्ट प्लस जब दो हेल्पिंग वर्ब आती है तो एक के बाद में नॉट लग जाता है, will plus not plus have plus verb की third form plus object. Okay, right है, ठीक। चलिए अब इंटरगेटिव की बात करते हैं। तो interrogative word plus will plus subject plus have plus verb की third form plus object plus question mark. चलिए तो ये हो गया इंटरगेटिव, अफर्मेटिव और नेगेटिव। तो आपको मैं अब यहाँ पर बता देता हूँ इंटरगेटिव नेगेटिव का भी स्ट्रक्चर। तो क्या आ जाएगा, interrogative word plus will plus not plus subject plus have plus verb की third form plus object plus question mark. आपको जितने स्पीड से मैं बोल रहा हूँ ना, इससे भी ज्यादा स्पीड से प्रिपरेशन करना है। जैसे और एक तरीके से कैसे बना सकते हैं, interrogative word plus will plus subject plus not plus have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, इस टाइप से आप बना सकते हैं। ओके, तो चलिए प्रैक्टिस करते हैं सेंटेंसेस की। Let's start the practice max sentences. Okay, आप वहां जा चुके होंगे, आप वहां जा चुके होंगे, चुके होंगे, फ्यूचर परफेक्ट, आप वहां जा चुके होंगे। You will have to gone there, तुम वहां से आ चुके होंगे, तुम वहां से आ चुके होंगे। You will have to come here. Okay, क्या वे हॉकी खेल चुके होंगे, क्या वे हॉकी खेल चुके होंगे, इंट्रोगेटिव सेंटेंस किसका, फ्यूचर परफेक्ट का। तो बनाओ सेंटेंस, क्या वे हॉकी खेल चुके होंगे, will they have played hockey. क्या तुम उसे जान चुके होंगे, will you have known him. हम चाय ले चुके होंगे, we will have taken a tea. वह नहीं जा चुका होगा, he will not have gone there. वह लंच नहीं किया होगा, he will not have taken a lunch. इस टाइप से आप बना सकते हैं। राधा नहीं नाच चुकी होगी या राधा ने नहीं नाचा होगा। चलिए बनाते हैं, Radha will not have danced. Okay, और करते हैं, मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ चुका हूँगा। क्या आएगा, मैं, I will not have study, या अगर बुक पढ़ रहे हैं तो रीड आएगा, ठीक है। चलिए बुक का ले लेते हैं, I, I will not have read English book. तुम English बोल चुके होंगे, you will have to Speak English, spoken English. Okay, तो इस टाइप से आप बना सकते हैं। तो आई होप गाइस कि आप लोगों को इस क्लास में समझ में आएगा और इस क्लास के माध्यम से मैं आपकी थोड़ी सी English सिखाने में हेल्प कर पाया हूँगा। तो वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपसे कहूँगा कि जाते जाते एक छोटा सा लाइक दे के जाना। ओके, तो बाय बाय, टेक केयर।